hello students, आज हम लोग reflection of wave का टॉपिक पढ़ेंगे। बहुत ही छोटा सा टॉपिक है और बहुत ही सिंपल सा टॉपिक है। हमारे आम ज़िंदगी में हमें ये सब चीज़ें जो waves का या reflection जो वेव है ये हमें दिखाई भी देता है और इसको आप सुन भी सकते हैं। ये कैसे होता है, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। मान लीजिए कि जब मैं बोल रहा हूँ या फिर कोई स्पीकर आपके रूम पे बज रहा होगा, ठीक है, तो उसमें reflection होता है और refraction भी होता है, दो चीज़ें होती हैं। तो पहले देखते हैं कि reflection कहाँ होता है। मान लीजिए कि आप एक रूम पे एक साउंड बॉक्स को या फिर कुछ गाना वाना सुन रहे हैं और उस साउंड से आपका waves पैटर्न्स निकल रहे हैं। जब वो वेव पैटर्न किसी भी रूम पे जब बजता है तो उसके waves जो निकलते हैं वो क्या होते हैं, दीवारों से जो हमारे वॉल हैं उनसे जाके टकराते हैं और टकराने के बाद वही waves वापस आते हैं रिफ्लेक्ट होके, और रिफ्लेक्ट होने के बाद हमारे कानों में पड़ते हैं। तो अब समझ लीजिए कि ये चार वॉल्स हैं, इसमें एक छत भी है और ज़मीन से भी टकरा के वो सारे के सारे waves आके आपके कानों में जब पड़ेंगे तो आपको जो साउंड है वो थोड़ा अलग टाइप का मिलेगा, मतलब गूंजता हुआ दिखा मिलेगा आपको। इसको हम इको के नाम से जानते हैं। इसी तरीके से लाइट को भी आप समझ सकते हैं। मान लीजिए कि आपके रूम में एक बल्ब जल रहा है और जो बल्ब है, जो उसकी रोशनी है वो एक्चुअल में वेव फॉर्म में चलती है, जो लाइट वेव होती है। इसके ऊपर में आप ट्वेल्थ में पढ़ेंगे कि जो लाइट है उसका डुअल नेचर होता है, उसको आप ट्वेल्थ में पढ़ेंगे। मान लीजिए कि जो लाइट है आपकी वो एक वेव नेचर में चलती है और जब लाइट को आप चालू करेंगे तो समझ लीजिए कि आपका रूम है और आपने रूम को वाइट पेंट कर दिया है, ठीक है, क्योंकि वाइट पेंट जो होता है वो जीरो एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है, टोटली रिफ्लेक्ट करता है। तो जब लाइट है जब वॉल पे पड़ेगा, ठीक है, तो होगा क्या, वहाँ से वो रिफ्लेक्ट होगा और मल्टीपल टाइम्स रिफ्लेक्ट होगा, और मल्टीपल टाइम्स रिफ्लेक्ट होने से क्या मिलेगा, हमारे रूम पे ज़्यादा रोशनी मिलेगी। और अगर यही लाइट को अगर आप पूरे वॉल्स, मतलब आपका वॉल नहीं है, इसके जगह में एक ओपन एरिया और आप एक बल्ब जलाएंगे तो वो जो रोशनी है जो आपका बल्ब से निकल रहा है वो चारों तरफ फैलेगा, पर वहाँ से रिफ्लेक्ट होके नहीं आएगा। तो आप अगर किसी एक एरिया में जहाँ पास में आपका बल्ब है वहाँ पास में अगर आप बैठे हैं तो आपको उतनी रोशनी नहीं मिलेगी एज कंपेयर टू अगर पूरा का पूरा वॉल पैक हो और वाइट कलर से पेंट हो, तो उतनी जो उतनी रोशनी मिल रही थी उतनी रोशनी तो आपको मिलने से रही, क्योंकि उस पॉइंट पे जो लाइट है वो रिफ्रैक्ट हो रहा था, मतलब आगे चला जा रहा था, ना कि रिफ्लेक्ट होके बाउंस होके वापस आ रहा है। ये सब फेनोमेनन आपको आपके आम ज़िंदगी में दिखाई भी देता है और इसी चीज़ को हमको समझना है कंसेप्चुअली कि ये कैसे हो रहा है। बहुत ही छोटा सा टॉपिक है इसको। तो आपको अब ये समझ में आ रहा होगा कि reflection कहाँ पास में हो रहा है और refraction कहाँ पास में हो रहा है, ठीक है।
अभी इसको समझिए एक स्ट्रिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि हम इलेवेंथ पढ़ रहे हैं तो इलेवेंथ में बहुत ही ज़्यादा डिटेल में तो नहीं दिया है, पर जितना दिया है उसको तो कम से कम हम समझ ही सकते हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। बहुत सिंपल सा टॉपिक है। मान लीजिए कि हमारे पास में एक यहाँ पास में वॉल है, ठीक है, और एक स्ट्रिंग है, इसको स्ट्रिंग को मैंने यहाँ पास पकड़ा और ये स्ट्रिंग कुछ इस टाइप से इस वॉल से यहाँ पास में अटैच में है, ठीक है। उसके बाद मैंने यहाँ पास में एक झटका दिया ऐसे करके, जिससे एक पल्स यहाँ पास में बना, ठीक है। अब ये पल्स का जो एनर्जी का जो लेवल है, ये इस स्ट्रिंग को आगे बढ़ाते जाएगा। इस स्ट्रिंग में देखिए ये पल्स का स्ट्रिंग ये आगे ऐसे बढ़ते जाएगा, बढ़ते जाएगा, और जब ये इस पोजीशन पे आएगा यहाँ पास में तो होगा क्या, अब ये यहाँ पास में तो ये हिल सकता नहीं है, तो ये क्या करेगा, इसी वाले स्ट्रिंग को उल्टा कर देगा ऐसा, और इसी को यहां से वापस भेज देगा। फिर समझिएगा, बहुत सिंपल सा है। यहां से ये स्ट्रिंग आगे गया एनर्जी को लेके, और जब इस पॉइंट पे आया तो ये एनर्जी को आगे ट्रांसफर नहीं कर पाया। अब एनर्जी को ट्रांसफर नहीं कर पाया तो ये क्या किया, इसको उल्टा कर दिया और इसको इधर वापस के पास में भेज दिया। तो इसका जो भी फेस होगा, इसका ये जो भी लैम्डा होगा या फिर इसका जो भी वेव नंबर होगा, जो भी फ्रीक्वेंसी होगा, उस पर कोई भी चेंज नहीं आएगा। इसका इवन एम्पलीट्यूड पे भी कोई भी चेंज नहीं आने वाला है। जिस तरीके से गया था जस्ट रिफ्लेक्ट होके उल्टा होके वापस आ जाता है। अब इसका रीजन क्या है, सिंपल सा रीजन है न्यूटन का third law. Newton's third law, Newton third law क्या बोलता है? न्यूटन थर्ड लॉ ये बोलता है कि कोई भी चीज जब मेरे पास में आके टकराएगा तो ये वेव एनर्जी लेके जा रहा था, इस वॉल को टकराया और फोर्स लगाया होगा। अब ये फोर्स इसको लगाया तो इसने क्या किया, इसने एक अपोजिट फोर्स लगाया इसको न्यूट्रलाइज करने के लिए, है ना। अब इसको इस जितना भी ये फोर्स इसको लगाएगा इसको न्यूट्रलाइज करना तो बनता ही है। तो ये क्या करेगा, अपोजिट एम्पलीट्यूड पे इस पे फोर्स लगाएगा, सेम एम्पलीट्यूड पे, सेम फ्रीक्वेंसी पे, सेम लैम्डा पे। तो होगा क्या, ये वेव अगर ये ऐसा जा रहा है और ये इसको उल्टा करके ऐसा भेज दिया तो देखिए ये प्लस ए और ये माइनस ए एक दूसरे को क्या करेगा, कैंसिल कर देगा, और हमें वेव एकदम स्ट्रेट लाइन में मिलेगा, ये एकदम स्ट्रेट जीरो हो जाएगा। तो ये हमारा न्यूटन का थर्ड लॉ है। मतलब आप समझ लीजिए कि दीवार पे ऐसे कुछ फेंक रहे हैं और वो क्या किया, ऑब्जर्व करके उसको पूरा रख लिया। ऑब्जर्व करने के रखने के बाद मतलब उसको वापस भेजा जब, तो जस्ट उल्टा वे में भेजा, तो जितना भी फोर्स हमने उसको लगाया वो उसको वापस भेजा सेम सेम एनर्जी पे पर अपोजिट एम्पलीट्यूड पे, तो उसके न्यूट्रलाइज कर पाए जिसको वो, ठीक है। तो ये रिजिड है तो इसको ये आगे भेज नहीं सकता, तो इसको रिवर्स कर दिया। और देखिए इस टाइप का आपको पैटर्न मिलता है, और यही है आपका स्टैंडिंग वेव या स्टेशनरी वेव का पैटर्न, ठीक है। और इन दोनों का ये जो एडिशन होता है इसको हम बोलते हैं सुपर पोजीशन, ठीक है। टेंशन मत लीजिए, इसको हम लोग simulator पे भी करके देखेंगे जिससे आपको और बेटर विजुलाइज हो पाए। अभी ये था आपका फिक्स्ड एंड वाला, आपका ये जो हिस्सा है इसको हमको क्या कर दिया था, फिक्स्ड कर दिया था, ठीक है। अब इसी को हम लोग क्या करेंगे, ओपन कर देंगे, मतलब कि ये जो आपका ये एरिया है इसको हम ओपन करने का मतलब, मान लीजिए कि यहाँ पास में स्ट्रिंग है और ये स्ट्रिंग ऐसे गया और ये आपका रॉड था जहां पर फिक्स किया, फिक्स के जगह में हमने क्या कर दिया, इसको यहाँ एक रिंग लगा दिया। अब जब रिंग लगाया तो यहां से जो पल्स ऐसे जा रहा है यहाँ पास में, जब ये इस पोजीशन पे आया पल्स, ठीक है, तो ये फिक्स नहीं है, ये रिंग के सहारे है। रिंग के सहारे होने से ये रिंग को ऊपर फेंकेगा, क्योंकि ये वाला एम्पलीट्यूड जब ये वाले पॉइंट को देगा तो ये क्या करेगा, इसको ऊपर फेंकेगा, फेंकेगा कि नहीं। और ये क्योंकि ये मूवमेंट पे हो सकता है, टोटली मूव हो सकता है ये, तो ये जब ऊपर जाएगा तो ये क्या करेगा, जब ऊपर जाएगा तो फिर से ये नीचे आएगा, और ये नीचे आने के बाद में ये इसको फिर से ऐसे वेव देगा उल्टा, जैसे आया वैसे ही वेव वापस चला जाएगा, जैसे वेव आया वैसे ही वेव वापस चला जाएगा, ठीक है। इस वाले वेव को आप अगर, अ, साइन फंक्शन पे लिखें, मैथमेटिकल टर्म पे लिखें तो कैसे लिखेंगे, जाने वाला वेव जो है वो क्या होगा, sine k x minus omega t. देखिए एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, मतलब कि ये इस डायरेक्शन में जा रहा है, और ये आने वाला जो वेव है इसका एम्पलीट्यूड अगर ए ले लिया जाए, आने वाला वेव का क्या बनने वाला है, A sine k x minus omega t plus pi. अब ये पाई बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पाई मतलब कि फेज डिफरेंस। देखिए ये इधर से गया और ये रिटर्न यहां पास में आया, तो इसका जो फेज डिफरेंस है वो 180 डिग्री का हो जाता है। अब देखिए कैसे, sine 180 plus theta, sine 180 plus theta मतलब कौन सा कोऑर्डिनेट हो गया आपका, थर्ड कोऑर्डिनेट। थर्ड कोऑर्डिनेट मतलब कि, आ, आपका टेन और कॉट की वैल्यू खाली पॉजिटिव रहेगी, तो ये साइन है तो नेगेटिव हो जाएगा। इसको मैं क्या लिख सकता हूँ फिर, A sine k x minus omega of t minus A sine k x minus omega t, मतलब एम्पलीट्यूड आपका माइनस में चला गया। देखिए इसी को मैं अगर इसके फॉर्म में लिखूं तो ये इस टाइप का है, और देखिए ये माइनस ए है सेम, और ये भी आगे की तरफ जा रहा है। यही वाले वेव को देखिए, ये इधर से जा रहा है और ये वाला इधर से, और इन दोनों का superposition आपका ये बनने वाला है, ऐसा ही कुछ, ठीक है। अब देखिए 180 डिग्री को कैसे आप एज्यूम करेंगे, कैसे मानेंगे, देखिए इस टाइप से होता है ये। मान लीजिए कि ये वेव पैटर्न बन रहा है, ठीक है, तो मैंने क्या किया, 180 डिग्री का फेज दे दिया। 180 का डिग्री का फेज देने से ये कैसे वर्क किया यहाँ पास में, इसको समझिए। 180 डिग्री का फेज दिया, देखिए ये होता है जीरो, ये होता है 90, ये होता है 180। अगर ये वेव पैटर्न यहां से चालू हो देखिए, तो इसको अगर मैं पीछे लेके जाता हूं, देखिए इस टाइप से, तो ये किस टाइप से बन रहा है, ऐसे कुछ दिख रहा है। ये 180 से मैंने चालू किया ना यहाँ पास में, तो देखिए जब इसको मैं पीछे ले जाऊं इसको, तो ये देखिए उल्टा हो गया यहाँ पास में, माइनस ए और ये वाला पॉजिटिव ए। इसी को बोलते हैं standing wave, क्योंकि इन दोनों का superposition आपको कैसा मिलने वाला है, एक स्ट्रेट लाइन की तरह मिलने वाला है। इसी को बोलते हैं superposition. बहुत ही सिंपल सा है, यही वो चीज मिलेगी आपको। ये वाला जो वेव पैटर्न बना नीचे वाला, वो ये वाला है, ठीक है, और ये जो ऊपर वाला वेव पैटर्न बन रहा है आपका, वो ये वाला मैथमेटिकल टर्म पे, ठीक है। अभी आप सोच रहे होंगे कि आप यहाँ से बना दे रहा हूं मैं, फाई कैसे आ रहा है, इसको इस तरीके से आप समझिए। मान लिए कि ये आपका रिजिड पॉइंट है, ये वेव कुछ इस तरीके से गया और यहाँ पास में जाके टकराया। ये टकराने के बाद ये क्या किया, इसको रिफ्लेक्ट कर दिया। रिफ्लेक्ट करने से ये उल्टा हो गया। देखिए ये इस साइड से इधर से आया और ये यहाँ पास में आया। सिंपल सा है एकदम। और ये इसको हम उल्टा देख लिए और दोनों का superposition किए तो ये कुछ इस टाइप से बन गया आपका। ओके है, कंफ्यूजन मत होइए, कंफ्यूज मत होइएगा कि किस टाइप से ट्रैवल कर रहा है चीजें। बहुत सिंपल सा चीज है। ये ऐसे ट्रैवल किया मतलब कि ये एनर्जी ऐसे देना चालू किया, ये इसको इधर से एनर्जी इस टाइप से देना चालू कर दिया। ओके है, ठीक है, बहुत सिंपल सा था मैथमेटिकल टर्म पे। इसी पे एक और पॉइंट आता है कि अगर ये फिक्स्ड है और ये आपका मूव ले सकता है, अगर इसको मैं मूव के जगह इस वॉल को ही हटा दूं, ओपन कर दूं, तो मेरा वेव कैसा होगा। तो इसका सिंपल सा मतलब है कि मैं आप यहाँ बोल रहा हूँ और यहाँ कोई वॉल नहीं है, तो मेरा जो वेव, मेरे मुंह से जो साउंड निकल रहा है उसकी जो waves हैं वो आगे की तरफ कंटिन्यूसली ट्रैवल करते रहेंगे। और ड्यू टू द डैम्पिंग, मतलब एयर रेजिस्टेंस के कारण धीरे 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 आवाज़ आपकी डाउन होते जाएगी और जितना दूर तक सुनाई दे सकता है उतना दूर तक सुनाई देगा। फिर धीरे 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 जो वेव का जो एम्पलीट्यूड है, जिसको हम डिस्प्लेसमेंट बोलते हैं, एक्स एक्सिस पे जो, सॉरी वाई एक्सिस पे जो रहा है, जो ट्रांसवर्स वेव होता है हमारा, उसका जो डिस्प्लेसमेंट है धीरे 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 कम होते जाएगा और कम होते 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 खत्म हो जाएगा और फिर आगे किसी को सुनाई नहीं देने वाला। मान लीजिए अगर ऐसा होता कि हमारे नेचर पे कहीं डैम्पिंग होता ही नहीं तो क्या होता? अगर डैम्पिंग नहीं होता तो मैं बोल रहा हूँ जो भी चीज़ ये कंटिन्यूसली आगे बढ़ते जाता बढ़ते जाता, तो करोड़ों लोग बोल रहे हैं कुछ ना कुछ हर टाइम पे, तो उनके waves भी ट्रैवल करते रहते, करते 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 रहते और हर किसी को सुनाई देता। मतलब इतना ज़्यादा वो आवाज़ आपके साउंड में आता कि पूछे मत। तो ये बाय द नेचर ही है कि डैम्पिंग भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कभी कभार हम सोचते हैं ना कि अरे डैम्पिंग क्यों हो जा रहा है, डैम्पिंग क्यों हो जा रहा है, ये चीज़ें डैम्पिंग मतलब हर जगह में आता है। मान लीजिए कि आप फ़ोन से बात कर रहे हैं या आप किसी को सिग्नल भेज रहे हैं तो उसका सिग्नल बहुत दूर तक नहीं जाता है, फिर वो डैम्प हो जाता है, मतलब कम हो जाता है उसका एम्पलीट्यूड, ऐसा होता है। तो हम कोशिश कर रहे थे कि डैम्प ना हो सर, क्योंकि हमारा एनर्जी जो है वो डैम्प नहीं होना चाहिए। तो डैम्पिंग नहीं होना चाहिए। क्यों नहीं होना चाहिए? क्योंकि हम जो एनर्जी भेज रहे हैं उसका लॉस हो जा रहा है सर। बट अगर सोचिए कि अगर लॉस नहीं होता तो अगर हम नॉर्मल ऐसे बात कर रहे हैं और यहाँ भी लॉस नहीं होता तो कितना बड़ा इफेक्ट हो जाता। तो ये बाय द नेचर है कि डैम्प होना चाहिए। उसका सॉल्यूशंस अलग-अलग हैं कि कहाँ पास में हमको डैम्प करवाना है और कहाँ नहीं करवाना है। जैसे हमको डैम्पिंग कहीं पास में नहीं कराना है तो एनर्जी का ट्रांसफ़र करना है, तो उसका बेस्ट उपचार था आज के डेट में, समझ लीजिए कि जो सिग्नल आता थे हमारे वॉइस सिग्नल जो हम भेजते थे टेलीफोन से, वो वायर से भेजते थे। आज के डेट में जो हम इंटरनेट चलाते हैं वो फाइबर ऑप्टिक्स से भेजते हैं और उसमें आपका मतलब ना के बराबर लॉस होता है due to the total internal reflection के बारे से। आ, इसको थोड़ा बहुत आपने नाइन्थ टेंथ में पढ़ा था और बाकी अगर आपने नहीं पढ़ा है तो ट्वेल्थ में ये आगे जाके आपको आएगा लाइट चैप्टर में, ठीक है। उतना टेंशन मत लीजिएगा, बस अब आपको एक ओवरव्यू आपको इमेजिन करवाने की कोशिश कर रहा था कि मतलब किस टाइप से डैम्प होता है और कहाँ डैम्प नहीं होता है, इस टाइप की इमेजिन कराने की कोशिश कर रहा था मैं थोड़ा सा आपको। तो आई होप आपको भी थोड़ा बहुत समझ में आने लग गया होगा कि reflection of wave क्या होता है और refraction भी कैसे होता है, इसको भी मैं आपको simulation में करके अभी दिखाता हूँ। मैथमेटिकल टर्म आपका ये वाला था, बहुत ही सिंपल सा टर्म था, ठीक है। ये, ये आपका जाने वाला और ये रिफ्लेक्ट होके आपका ये आने वाला, और इन दोनों को अगर आप जोड़ेंगे क्योंकि सेम डायरेक्शन में जा रहा है तो कुछ इस टाइप से दिखाई देगा। और ये आपका ट्रांसमिटेड इंसिडेंट वाला था और ये रिफ्लेक्टेड वाला था, दोनों को जोड़ने से आपको एक स्ट्रेट लाइन मिलेगा जो कि आपका superposition का रिजल्टेंट रहने वाला है। यही आपको मैथ्स उसमें दिया भी है आपके बुक में भी, ठीक है। चलिए अब simulation में करके देखते हैं कि ये waves किस टाइप से पैटर्न, किस टाइप से बिहेव कर रहे हैं। ओके है, ठीक है।
ओके स्टूडेंट्स, तो ये हमारा पहला simulator था। आ, इस simulator में हम लोग कुछ कंडीशंस को चेक करेंगे। सबसे पहला कंडीशन है कि ये वाला जो पॉइंट है राइट साइड में जो आप देख रहे हैं ये एक फिक्स पॉइंट है और लेफ्ट साइड में भी ये फिक्स्ड है। अब मैं यहाँ से लेफ्ट साइड वाले से एक पल्स देता हूँ, इसमें डैम्प को मैं जीरो कर देता हूँ, ठीक है, और इसको स्लो मोशन में डाल देता हूँ। अभी देखिए किस टाइप से वर्क कर रहा है। ये मैंने पल्स दिया, ये पल्स जा रहा है देखिए आपका, और ये फिक्स पॉइंट होने के कारण ये देखिए जो मैंने आपको बताया था ये रिफ्लेक्ट हुआ नीचे से और ये इधर आया, और ये भी फिक्स्ड है, ये फिक्स्ड हुआ तो ये फिर ऊपर चला गया, और ये फिक्स्ड है तो फिर से ये नीचे आ गया। देखिए यहाँ पास में भी ये फिक्स्ड है तो ये फिर से ऊपर चला जाएगा, और ये प्रोसेस कंटिन्यूसली चलता रहेगा क्योंकि ये वाला पॉइंट आपका फिक्स्ड पॉइंट है। ओके है, बहुत ही सिंपल सा था एकदम। चाहे तो आप इसके टेंशन को ऊपर नीचे करके भी देख सकते हैं, इससे आपको ज़्यादा इफेक्ट वैसे पड़ने वाला नहीं है। मेन चीज़ था आपका कि ये कैसे वर्क कर रहा है। इसके पल्स विड्थ को मैं छोटा कर देता हूँ थोड़ा सा और बेटर विजुअलाइजेशन के लिए, ठीक है, ठीक है। अभी देखिए कि अगर इसी को मैं इस वाले पॉइंट को अगर मैं लूज कर दूं किस टाइप से, देखिए आ, इसको मैं क्या करता हूँ कि इसको मैं लूज कर देता हूँ इस टाइप से, यहाँ रिंग लगा दिया देखिए मैंने, और इसको स्लो मोशन में डाल देता हूँ, जीरो डैम्पिंग कर देता हूँ। अभी देखिए कैसे वर्क करता है ये। पल्स को भी छोटा कर देता हूँ, टाइमिंग। अब देखिए ये मैंने पल्स दिया और ये आपका इस पॉइंट पे अभी रुकेगा नहीं, ये ऊपर ले जाएगा देखिए, और इसी तरीके से वापस इसको भेज दिया। बहुत सिंपल सा था, देखिए फिर से आया ये पल्स और ये इसको इसी पॉइंट पे नीचे ले जाएगा। और ये अब ये नीचे क्यों हो गया, क्योंकि ये वाला जो पॉइंट है ये फिक्स था, इसलिए ये नीचे हो गया, नहीं तो ये फिक्स नहीं होता तो ये नीचे भी नहीं जाता। ओके है, बहुत ही सिंपल सा था, है ना। ठीक है, चलिए एक नेक्स्ट वाला और देखते हैं। अब तीसरे वाले में हम देखेंगे कि ये पॉइंट को हमने ओपन कर दिया, मतलब ये किसी से भी टच नहीं है, और इसको मैंने पल्स दिया और इसको मैंने जीरो कर दिया। ठीक है, अभी देखिए क्या होता है। इसको मैं स्लो मोशन में डाल देता हूँ। ये अभी देखिए ये पल्स जा रहा है, अब यहाँ से इसको reflection के लिए कोई पॉइंट ही नहीं मिला, तो ये वेव कैसे चला गया, आगे की तरफ चला गया। डैम्पिंग को जीरो कर देता हूँ मैं, देखिए ये पल्स आगे की तरफ बढ़ रहा है और ये कंटिन्यूसली बढ़ता ही जाएगा, कोई reflection होके नहीं आने वाला है इस पे। तो इस टाइप की चीजों को बोलते हैं नो एंड, मतलब ओपन एंड है ये एकदम। ठीक है, बहुत सिंपल सा था। अभी मैं इसी को आपको ऑसिलेशन के थ्रू समझाने की कोशिश करता हूँ, थोड़ा सा देखते हैं कि ये किस टाइप से वर्क करता है। जीरो डैम्पिंग कर देता हूँ, फिक्स्ड एंड है, और इसको मैं एक ऑसिलेशन देता हूँ। देखिए इसको स्लो मोशन में डाल देता हूँ, ये देखिए कुछ इस टाइप का। देखिए हर बार इसका फेस यहाँ से चेंज जाता है, 180 डिग्री पे चेंज जाएगा। पहले ये ऊपर गया फिर ये नीचे गया। इसको डैम्पिंग को जीरो कर दिया जाए तो देख रहे हैं ये ऊपर गया और ये नीचे आया। तो यहाँ पास में भी ये फिक्स्ड है, तो इसका भी सेम कंडीशन हमको मिलता है यहाँ पास में। ओके है, बहुत सिंपल सा था। देखिए ये ऊपर आया, फिर ऊपर गया, फिर ये नीचे आया। अब इसी को मैं लूज एंड कर देता हूँ, थोड़ा सा उसको रीसेट करते हैं फिर से। ठीक है, इसको मैं लूज एंड कर देता हूँ यहाँ पास में। अब इसको देखिए डैम्पिंग जीरो कर देता हूँ, स्लो मोशन डाल देता हूँ, और ये देखिए ये ऊपर जाएगा और जैसे आया था ये वैसे ही आया। देखिए ये ऊपर जा रहा है और ये मूवमेंट ले लिया, मतलब ये वाला पॉइंट आपका फिक्स नहीं होने के कारण ये ऑसिलेट करना चालू कर दिया। देखिए और इसका एम्पलीट्यूड देखिए कंटिन्यूसली बढ़ते जा रहा है, कंटिन्यूसली बढ़ते जा रहा है, कंटिन्यूसली। मतलब हर बार इसको जब मैं वेव देता हूँ, यहाँ से एक ऑसिलेशन दे रहा हूँ जब मैं, तो हर बार ये ओपन होने के कारण ये कंटिन्यूसली बढ़ता ही जाएगा, ओपन होने के कारण। ये चीज़ें भी हमें प्रैक्टिकली दिखाई देती हैं। मैं इसको बोर्ड में नहीं बता पाया था आपको, पर आप इसमें क्लियरली देख सकते हैं। कंटिन्यूसली इसका एम्पलीट्यूड बढ़ता ही जाएगा जितना भी मैं waves दे रहा हूँ, क्योंकि इसमें जो लॉस है, डैम्पिंग हो रहा है, वो तो जीरो हो रहा है। अगर मैं इसको डैम्पिंग दे देता, देखिए इस टाइप से अगर मैं डैम्पिंग दे दूं तो इसका एम्पलीट्यूड बढ़ेगा नहीं। देखिए ये धीरे धीरे इसका डैम्पिंग देने से इसका एम्पलीट्यूड धीरे धीरे घटते जा रहा है। देखिए, और कंटिन्यूसली मैं यहाँ से इसको एम्पलीट्यूड एनर्जी दे ही रहा हूँ, तो ये यहाँ पास में इसको जीरो कभी नहीं होगा ये, क्योंकि मैं कंटिन्यूसली इसको एनर्जी यहाँ से दे ही रहा हूँ। तो जितना भी ये डैम्प हो रहा है उतना एनर्जी मैं इसको यहाँ से फिर से दे दे रहा हूँ, और ये ऑसिलेशन कंटिन्यूसली यहाँ पास में चलता रह रहा है। इसी को अगर मैं ओपन एंड कर देता हूँ इस टाइप से, तो देखिए क्या हो रहा है, जैसा वेव आया वैसा का वैसे ही वेव इधर जा रहा है। देखिए सिंपल, कोई reflection नहीं, कुछ नहीं, एकदम सिंपल तरीके से आगे बढ़ रहा है। देखिए इस पे अगर मैं जीरो डैम्प भी कर दूंगा तब भी कोई असर नहीं होने वाला है। देखिए ये वेव जैसा जैसा यहाँ से बना वैसे ही ये आगे की तरफ बढ़ रहा है, इसके एम्पलीट्यूड पे भी कोई चेंज नहीं आ रहा है, कोई reflection नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा है। ओके है, I hope आपको ये तीनों कंडीशन अब अच्छे से समझ में आई होगी। चलिए इसी को हम एक और simulator है उस पर भी करके देखते हैं कि उस पर ये कैसे वर्क कर रहा है। ओके स्टूडेंट्स, तो ये हमारा सेकंड simulator है, सेम चीज़ है, बस simulator अलग है, इसको भी समझिए। ये आपका एक स्पाइक है और इस टाइम पे इसको मैंने फ्री एंड करके रखा हूँ यहाँ पास में। फ्री एंड मतलब ये इजीली मूव हो सकता है, यहाँ से यहाँ तक मूव हो सकता है। अभी देखिए इसको मैं रन करता हूँ, ये वेव आगे बढ़ा, ये फ्री एंड होने के ऊपर गया और ये इसको वापस भेज दिया। देखिए फिर से ये गया ऊपर और ये फिर से इसको वापस भेज दिया। ये है इसका फ्री एंड वाला जो रिंग मैंने लगाया था। इसी को मैं अगर फिक्स एंड कर देता हूँ यहाँ से, अभी मैंने इसको फिक्स एंड कर दिया, देखिए ये वेव गया और ये जस्ट उल्टा हो जाएगा, यहाँ से ये ऊपर हो गया उल्टा। देखिए इस तरीके से ये simulator भी आपका वर्क कर रहा है। बहुत सिंपल सा था कि नहीं, एकदम सिंपल चीज है। इसी पे आप इसको देखिए, दो चीज और दिया हुआ है, सो अनरिफ्लेक्टेड इंसिडेंट पल्स, मतलब अगर रिफ्लेक्ट नहीं होता तो वो कैसा दिखाई देता, इसको भी हम यहाँ पास में देख सकते हैं। देखिए ये इधर से गया, जो रिफ्लेक्ट नहीं हुआ है वो आगे की तरफ बढ़ गया और बाकी रिफ्लेक्ट होके यहाँ आ गया। अब जरूरी नहीं है ना कि यहाँ पास में अगर आपका पूरा का पूरा reflection हो ही जाए, मान लीजिए कि ये कुछ मीडियम होता, ये डेंसर मीडियम होता, ये रेयर मीडियम होता अगर, ठीक है, जो कि आप टेंथ में पढ़े हैं, तो कुछ waves इधर से रिफ्लेक्ट होते और कुछ waves आगे की तरफ भी बढ़ जाते, ऐसा भी आपको मिलता और ये होता है, ऐसा आपको दिखाई देता होगा। मान लीजिए कि आप किसी आईने में अगर देख रहे हैं, ठीक है, जो कि एक रिफ्रैक्टेड है, मतलब उसके पीछे पॉलिश नहीं हुआ है, तो जब वो अंधेरे से थोड़ा सा जाएगा आपका, तो आपको अपनी परछाई भी दिखाई देगी और बाहर का चीज भी आपको कुछ कुछ दिखाई देगा। तो वो आपको जो है कुछ reflection भी आपका दिखाई दे रहा है इमेज का, और कुछ पार्ट आपका रिफ्रैक्ट भी हो जा रहा है, आगे की तरफ बढ़ जा रहा है। इसको हम लोग अभी एक दूसरे simulator पे करके देखते हैं तो आपको ज़्यादा विजुलाइज और होगा अच्छे से। और ये अनडिस्टर्ब्ड रिफ्लेक्टेड वेव है ये वाला, एक और जो शो मैं आपको कर रहा हूँ, ये अनडिस्टर्ब्ड रिफ्लेक्टेड पल्स है, ये इसमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं हुआ इसको, ये वो वाला पल्स है।
ओके है, चलिए इसको आप तीसरे simulator पे करके देखते हैं, refraction वाला, तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। ओके स्टूडेंट्स, तो आप इसको देख सकते हैं, यहाँ पास मैंने एक लाइट सोर्स दिया है, लेजर लाइट सोर्स, और जब मैं इसको मीडियम में चेंज कर रहा हूँ, ये वाइट वाला को एयर मान लीजिएगा और इस वाले को आप वाटर मान लीजिएगा, तो जब ये लाइट यहाँ से पड़ेगा तो ये मीडियम से क्रॉस होते हुए जाएगा और ये वेव पैटर्न है जिसमें आपको ये ऑरेंज ऑरेंज दिख रहा है, ये सब आपका एम्पलीट्यूड वाला पैटर्न है, हाई पॉइंट, इसको हम लोग आ, आपका कंप्रेशन पॉइंट बोलते हैं, और ये ब्लैक ब्लैक आपको दिख रहा है, ठीक है, ये आपका रे, रेयर फ्रैक्शन वाला पॉइंट है, ठीक है, जिसको हम लॉन्गिट्यूडनल वेव में जानते भी हैं कि किस टाइप से दिखाई देता है। ये कंप्रेशन फैक्टर्स हैं जो आपका कलर वाले दिख रहे हैं और ब्लैक वाले आपके रेयर फ्रैक्शन वाले पॉइंट है। और इसको आप कलर को ऐसे, ये इसका वेवलेंथ भी चेंज कर सकते हैं, देखिए इस टाइप से। पॉइंट ये है, पॉइंट ये है कि इसमें ये जो लाइट्स आ रहा है ये एक वेव पैटर्न बना रहा है, लॉन्गिट्यूडनल वेव पैटर्न्स पे चल रहा है, और ये जो वेव पैटर्न है ये रिफ्रैक्ट हो रहा है, देखिए यहाँ से। और मैंने आपको वो आईना वाला किस्सा बताया था, देखिए कुछ पार्ट इसका रिफ्लेक्ट भी हो रहा है, कुछ पार्ट इसका रिफ, रिफ्रैक्ट हो रहा है। ये वाला पार्ट आपका रिफ्लेक्ट हो रहा है और ये वाला पार्ट आपका रिफ्रैक्ट हो रहा है। अगर मैं मीडियम को सेम कर दूं, देखिए, तो ये भी एयर हो गया, ये भी हो गया, तो पूरा का पूरा ये रिफ्रैक्ट हो गया। पर अगर मैं इसको डेंस कर दूं, जितना डेंस करूंगा उतना बेंड होगा। अभी हमको ये बेंडिंग वेंडिंग नहीं समझना है, मेन समझना था कि ये कैसे रिफ्रैक्ट हो रहा है, ठीक है। चाहे तो आप ऊपर वाले को इस टाइप से और नीचे वाले को इस टाइप से कोई कर सकते हैं। तो आपका इस टाइप के पैटर्न में आपको reflection ज़्यादा मिलेगा और refraction आपको कम मिलेगा। देखिए ज़्यादा, ज़्यादातर आपका ये चीज़ जो हो रहा है वो रिफ्रैक्ट, रिफ्लेक्ट हो जा रहा है, ना कि रिफ्रैक्ट हो रहा है, ठीक है। ये छोटा सा ही एक पॉइंट दिया गया था आपको, बहुत ज़्यादा डेप्थ में आपको इसमें नहीं दिया हुआ है बुक में, पर आगे जाके आप इसको ट्वेल्थ में और डिटेल में पढ़ेंगे, ठीक है। बस आपको एक बेटर विजुअलाइजेशन के लिए मैंने आपको इसको दिखाया है। I hope आपको अब ये चीज़ें, तीनों चीज़ें अच्छे समझ में आ गई होगी कि कैसे रिफ्लेक्ट होता है, कैसे ओपन एंड होता है, फिर कैसे क्लोज एंड होता है। ये चीज़ें आपको अब अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, पल्स के थ्रू भी और साइन वेव के थ्रू भी। फिर भी कोई डाउट आएगा तो कमेंट सेक्शन आप ही के लिए है। ओके है, ठीक है।
ओके स्टूडेंट्स, I hope आपको अब simulation के थ्रू भी अब बेटर क्लियरिटी हो गई होगी कि जो reflection है वो कैसे वर्क कर रहा है, और आपको विजुलाइज भी अब अच्छे से हो गया होगा कि हमने ये भी देखा कि पल्स अगर जा रहा है और अगर ये इस टाइप का फिक्स्ड एंड है तो वो waves कैसे रिफ्लेक्ट होके वापस आया, फिर अगर ओपन एंड है इस टाइप का रिंग वाला है तो वो किस टाइप से आपका रिफ्लेक्ट होके आया।
और अगर ओपन है तो वो waves कैसा जा रहा है, जैसा जा रहा था वो वैसा का वैसे ही चला गया। फिर हमने एक reflection करके भी देखा ऑब्लिक्यू वाला फॉर्म में भी कि अगर वेव को अगर तिरछा कर दिया जाए किसी आपके मीडियम में तो वो रिफ्लेक्ट होके कैसे जा रहा है, इसको भी हमने करके देखा। आई होप आपको अब अच्छे से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई प्रॉब्लम आ रहा है, मन में ऐसा कोई डाउट है कि सर ऐसा क्यों, ऐसा भी हो सकता है कि ऐसा भी हो सकता है, तो आप विदाउट एनी हेजिटेशन आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। अ, मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगा उसका भी, टेंशन मत लीजिए। और अगर कॉम्प्लिकेटेड है कुछ पूछने में आपको तो आप मेरे फेसबुक एफ बी पेज पे भी इसको अपलोड कर सकते हैं, क्योंकि यूट्यूब में आपको उतनी फैसिलिटी नहीं देती दी जाती है। तो आप कोई भी एक स्क्रीनशॉट लीजिए जहाँ पर आपको समझ में नहीं आ रहा है और उसको फ़ोटो के थ्रू मेरे को एफ बी पे भेज दीजिए मेरे पेज पे, जो कि इस वीडियो के लिंक पे आपको मिल, अ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के में मिल भी जाएगा, ठीक है। तो आप उसमें से भी भेज सकते हैं। ओके, ठीक है। तो फिर इस वीडियो को यहीं क्लोज करते हैं। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, जिससे ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंच पाए। और अभी तक आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for joining this video. आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे।